दोस्तों, वर्ल्ड ईवी डे के मौके पर टाटा मोटर्स ने अनाउंसमेंट किया है कि आने वाले टाइम में नई इलेक्ट्रिक गाड़ियां वो लाने वाली है। कंपनी ने अनाउंसमेंट किया है कि वो अलग अलग सेगमेंट, बॉडी स्टाइल और कीमतों में 10 नए इलेक्ट्रिक व्हीकल लॉन्च करेगी। इस लिस्ट में टाटा टियागो इलेक्ट्रिक हैचबैक का नाम भी शामिल है, जिसे जल्दी इंडियन मार्केट में लॉन्च किया जाएगा। हालांकि कार मेकर ने अभी तक इसकी लॉन्च डेट का अनाउंसमेंट नहीं किया है। माना जा रहा है कि टियागो इलेक्ट्रिक व्हीकल देश में टाटा मोटर्स की सबसे छोटी और सबसे सस्ते इलेक्ट्रिक कारों। टाटा मोटर्स ने सन 2018 में दिल्ली ऑटो एक्सपो में Tata Tiago Electric को पेश किया था। हालांकि अपकमिंग मॉडल 2020 की शुरुआत में पेश किए गए फेस लिफ्टेड मॉडल की तरह ही बनाया जाएगा। हालांकि इसके ऑफिशियल पावर ट्रेन की डिटेल अभी तक सामने नहीं आई है। एक रिपोर्ट के मुताबिक टियागोर ईवी या नेक्सन ईवी की तरह Tata Tiago EV को भी 26 केवीएच के साथ ही बैटरी पैक के साथ लॉन्च किया जा सकता है। उम्मीद है कि इसे एक बार फुल चार्ज करने पर लगभग 300 किलोमीटर तक की रेंज मिल सकती है। इस इलेक्ट्रिक हैचबैक में टाटा का advance Ziptron high voltage architecture होगा, जिसमें लिथियम आयन बैटरी का यूज के साथ मैग्नेटिक सिंक्रोनस इलेक्ट्रिक मोटर मिलेगा। Lithium ion cell IP67 water और डस्ट प्रूफ स्टैंडर्ड को पूरा करेगा और यही तरीका टाटा टिगोर इलेक्ट्रिक व्हीकल और नेक्सन ईवी में भी यूज होता है। Tata Motors passenger vehicle limited और Tata passenger electric mobility limited के एमडी शैलेश चंद्रा ने कहा कि कंपनी 88% की बड़ी हिस्सेदारी के साथ इलेक्ट्रिक मार्केट में आगे चल रही है। तो ये तो आने वाला वक्त बताएगा कि Tata Tiago Electric को कब लॉन्च करती है, किस प्राइस रेंज में लॉन्च करती है। फिलहाल इसको जल्दी हमको देखने को मिल सकती है, क्योंकि टाटा ने आज Tata Tiago Electric व्हीकल्स के बारे में अनाउंसमेंट कर दी है।